मुके शम्बानी अपनी रिलाइंस कंपने में अब MBA को लई नी रहा है MBA वाले को तब भी लेगा जब IAIM में उसने स्टड़ी किया हो हमारे गुजरात में तो उसको MBA करने वाले को 10,000 पगर मिलता है बाके सब मुकेशंबानी की कंपनी रिलाइंस में जो काम करते हैं ओफिसर है वो आएस अधिकारी है रिलाइंस कंपनी में ऐसे डेट सो से भी ज्यादा आएस ओफिसर काम करते है मुके शम्बानी किसी कलेक्टर को मिलता है उसे देखता है उसमें उसको नोलेज दिखता है तो उसे पूछता है कितनी उम्र है तेरी तो कहता है कि अठाई साल की है मेरी मुके शम्बानी कहता है तुझे पगार कितना मिलता है तुझे सरकार पगार कितना देती है वो बोलता है पचास अजार मिलता है आजार इलाइंस में तुझे पांच लाग दूँगा यानि कि साल का साट लाग पगार हुआ साट लाग का पगार दिया कलेक्टर खुश हो गया मुंबई में मरिन ड्राइव पर 3BH के फिलेट दिया जिसका रेंट महिने का धाई लाग हो साट लाग का पगार धाई लाग का रेंट वाला घर दिया और सो करोड रुपे दे दिये और उसको बोल दिया कि साल के अंत में मुझे ये धाई करोड चाहिए अब तुझे जो भी करना है ओकर बात खत्म इतना ही काम करता है मुके शंबानी अपनी कमपनी में मिटिंग में वो क्या पुछता है दो ही प्रशन पुछते है एक एक्जमपल ले लिजे मेरा पावर प्लांट है उसकी केपेसिटी 100 मेगा ओट की है मुझे उसमें एक साल के अंदर 100 मेगा ओट की चाहिए वो पहला प्रशन हो गया उसको बोल देती हो कि और नोट डाउन कर लो दूसरा क्वेस्चन है होता है कि ये करने के लिए पैसे कितने चाहिए क्योंकि ये सारे पैसे का पहले से इंतिजाम करके रख़ा होता है तो उसने बोला कि 500 करोड़ चाहिए मुझे इसके लिए को मतलब नहीं है एक देनी है, दो देनी है, उसे मुझे कोई मतलब नहीं है, तुझे कोई स्टाफ रखना है, पांसो लोगों को रखना है, मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे सिर्फ साल केंट में तुझे साड़े साथ सो करोड मुझे देना है, रिलाइंस कंपनी का यही टार्गेट होता है, इस तरह से Reliance Company खड़ी हुई है ऐसे ही Reliance Company इतनी बड़ी नहीं हुई जामनगर में जो Refinery है उसका जो Officer उसको संभालता है उसका पूरा कारोबार संभालता है उसको मुके संभानी ने Private Jet दिया हुआ है ये सब क्यों? एसा इसी लिए क्योंकि संडे को अपनी फेमिली के साथ रह सके और Bombay जा सके एसे 500 वेक्ती Reliance Company में काम करते हैं